गोंदिया शहर के बीचों बीच स्थित सुभाष गार्डन की स्थिति संतोषजनक नहीं दिख रही है। सुभाष गार्डन के रखरखाव की ज़िम्मेदारी नगर परिषद की है। सुभाष गार्डन के रखरखाव के लिए नगर परिषद कुछ निधि मुहैया कराती है, जिससे गार्डन का रखरखाव किया जाता है और वहां लगने वाले सामान को भी खरीदा जाता है। corona काल में शासन द्वारा दिए गए निर्देश के हिसाब से गार्डन कभी बंद रहा और कभी नागरिकों के लिए खोला गया।
corona काल में शासन द्वारा दिए गए निर्देश के हिसाब से गार्डन कभी बंद रहा और कभी नागरिकों के लिए खोला गया, लेकिन इस corona काल के दौरान नगर परिषद ने किसी भी प्रकार का रखरखाव और कोई निधि किसी सामान के लिए निवेश नहीं करी है। सुभाष गार्डन में बच्चों के मनोरंजन और खेलकूद के लिए छोटी बड़ी मिलाकर 11 गार्डन स्लाइडर है, जिसमें से केवल सात ही गार्डन स्लाइडर अच्छी दशा में है। यह भी देखा गया है कि बच्चों के लिए लगाए झूले पूरी तरह से टूट फूट चुके हैं और केवल छह झूले ही ठीक अवस्था में हैं। गार्डन में आने वाले व्यक्तियों के मन मोहने के लिए लगाए गए फव्वारे काफी समय से बंद है और उसके रखरखाव की भी अनदेखी की जा रही है। इस विषय की चर्चा प्रशासकीय अधिकारी सीए राणे से हुई और जानकारी प्राप्त हुई कि गार्डन के रखरखाव के लिए नगर परिषद द्वारा प्रवीण मिश्रा को रखा गया है और तीन से चार कॉन्ट्रैक्ट कामगार रखे गए हैं। राणे ने बताया कि पंप की खराबी के चलते उद्यान के फव्वारे बहुत समय से बंद हैं, केवल निम्न स्तर के कार्य किए जाते हैं। कुछ वर्ष पूर्व गार्डन के रखरखाव के लिए 20 से 25 कामगार थे, लेकिन सेवानिवृत्त होने के पश्चात उनकी जगह कोई नई भर्ती नहीं की गई। कुछ वर्ष पूर्व कुछ जानवरों को भी गार्डन में बच्चों के मनोरंजन के लिए रखा गया था, लेकिन रखरखाव नहीं होने के कारण वो खूबी भी गार्डन से लुप्त हो गई है। उद्यान में लगने वाली हरी घास की कमी भी देखी गई है। बुजुर्ग व्यक्ति अपनी अच्छी सेहत के लिए गार्डन में जाने की इच्छा रखता है, लेकिन इस प्रकार की असुविधा को देखने के पश्चात अपने विचार बदल देता है। गोंदिया शहर के नागरिकों ने नगर परिषद से गुहार लगाई है कि प्रशासन ने इस विषय पर सख्त कदम उठाकर जल्द से जल्द समस्याओं का समाधान करना चाहिए। गोंदिया से INBCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।